वूर्णी गाइस तो आज नंबस सेट्टर में आपको डिविलिटी बुट के बारे में थोड़ा सा बताते हैं तो देखते हैं हमने पहले जाते हैं तर च्रुट की विसें में दो जाकारी दीती समांतर शर्णी गुर्टर शर्णी और हत्र शर्णी पता उसके पहले हमने संख्याओं की विसें में बजार काली दीती आज आज इसी नंबस से क्लास को आपके लिए डिविजिबिल्टी रूल की विसें तोड़ा पालते हैं अंको इसे नंबस से पताना का होता है हम यह रिकाना होता है यैसे कोई संख्या कहें 3220 डुसे बचहें बताव यह संख्या क्या 8 से विवाजित है यह सिता है 121 कोई संख्या है बताव क्या पीर cricket 3 पुवाजित है इसी को व्याद पढ़ने के लिए कुछ रूल बनते हैं, उसने को विविविविटी रूल या विवाज़ता के नहीं करते हैं सबसे पहले संका हमारी एक है, सबसे पहले आप एक की विश्यम जनकारी लेते हैं अब एक जानकारी क्या है, एक एक ऐसी संक्या है, जो केवर उनकी वर एक से विवाजित होती है, और एक किसी संक्या से विवाजित नहीं होती है, लेकिन एक ऐसी संक्या है, जो सबी संक्यां को विवाजित कर सकती है, पिर सुरना, एक केवर एक ऐसी संक्या है, जो केवर एक स से ही वाज होती है और किसी संख्यास से वाज करें होती है लेकिन एक ऐस ऐसा फैक्टर या गुलत घंड है जो सारी हिंजाम को वाजित कर सकता है इसके बाद सेटेंड पांड आता है तुमारा दो चार आठ सोडा और चॉंसट के डिविल्टी उन अब सबसे बड़ी बात से कि हमने एक सबको एक साथ के उलिए है दुचारा आठ सोडाव चॉंसट यहां 22 भी हो सकता है संख्याँ इन सबकों आपने एक साथ के उलिए है क्योंकि इनमें सबमेस दबका दूल एक समान नहीं है सबसे पहले देते हैं दो दो का युदत दो की पावर एक इसको व्यार के से करें द्यान नहीं यदि किसी संख्या यदि किसी संख्या का अंतियम सम हो या दोस्ते दिवाजित हो यदि किसी संख्या का अंतियम सम हो या दोस्ते दिवाजित हो तो वो संख्या दोस्ते दिवाजित हो जाएगी जैते 52 सेकंड है 104 3 112 1024 1132 यह सारी के सारी जुन्या के दोस्ते दिवाजित होती हैं अच्छा इस रूल से रिमेंडर रिमेंडर या सेस भी ग्याथ कर सकते हैं कैसे देखो एक संख्याती है 12,532 कैसे इसको दोस्ते दिवाजित करें तो रिमेंडर क्या बचेगा या हमें केवला लास Plus से करना है या हमें एकाय का हम बचे करना ए कसे की संख्या केवला हमें बॉस्ते करना है तो हम फिर से लाशन देखते हैं लाशन एक है और एक को और हम दो से डिवाइट देए तो रिवेंटर कितना बसता है एक रिवेंटर बसता है या एक से डुसता है कोई सुन्काती है मालगो पांसो पच्छिस पांसो पच्छिस वीस प localized और कम 3 बन हो तो रिमटर क्या ऊचेगा, फिर से वही बात है कि हमें क्यों उट क्यों संक्ष्या का लाश का हमें, अकर हम 5-2 संक्ष्या के रिमटर को यतना होसका रखता है फिर संख्या को भाग 2 चखा देगे, उसका रिमटर भी कितना है, πितना होता है, एक बचेग हो इसे चार कामतल्व है, दो की इपावर को इस से हमें कि को पचला तरही संखिया की ऐंटील दुंग एडी संखिया का अंतील दुंग Creator यदि संखिया की अंतील दुंग könnten चार से मवाणित हो तू है संख्या, 4 से रवात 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 र जैसे निखाऊँगा 15, 12, 13, 56 यह काथी बढ़ी संक्या है, हमने पता कर रहा है क्या यह संक्या 4 ती बाजित हैं तो हमने केवल और केवल लाज़्टी दोह में देखें यादि लाज़्टी दोह में 4 से वाजित हैं तो संक्या 4 से बढ़ जोगी तो देखो 56 बढ़ चाहर से वाजित हो जाता है तो संक्या में कावगी यह 4 से बढ़ जोगी अब बोड़ के सूझे होंगी कि यह जा 104 से बढ़ है उस 0 में क्या 0 चाहर से बढ़ जाता है तो बिल्कुल है 4 यह गजी 0 बार भाग देए तो जी 0 जाएगा संख्यार हे यeri 10 संख्यां के गोदिकिंख ए vos लिगे टेवभ सर्फ होगी गुए यह चाल ही जिवाइं, तो संख्या बिभान होगी 10.8 मथन के वादव ? 2 की पावणति इस से में क्या पजादा कि यया निफ तीव संख्यां के कि अंतिं तीन अंक आठ से जिवाजित होगी यदि किसी संख्या के अंतिं तीन अंक आठ से जिवाजित होगी जैसे यह 2000120 जो 10500 या 13504 अब दो हमें क्या सब्सक्राइब लाशिए raz के थीनन के चिकaudio पहने है तो आट के 3 अब कोब कहते हैं तो लीन 딱 को में 95 चिकavored होलता है वैसे यहां लिखा है यह 512 जिया को अब बहता है 500 अब बार अच कि अब चुल लिखा है यह दे आगी की आग से कड़ जाएगी है तो मांकर फूरी संख्रा भी क्या हो, की ऐट से गिवाइदि हो जाएगी वैसे इसको देखने लाश्टी का 3 हो दूर्टा रखना है ऊग्यों 8-6 का तारुस्क दो अचा, 4 8-3 24 तो लाश्टी क्या हो तुम्हारे और 8 से गिवाइदि हो रहे हैं यदि हम 4 से ग्वाजब करें तो रिमेंटर क्या बचेगा यदि हम 10,533 को यदि हम 4 से ग्वाजब करें तो रिमेंटर क्या बचेगा तो हमें अजर faucard Divisibility Rule पता है तो हमें सवाल करना है मात पर नात ombar second हरी दे हमें क्या करना है लाश की केवल और केवल दो मुझे कड़ने में तो क्या देखो लाश की वह देखते हैं 22 से रिखा है चार से डिवायट करें पिए तो आठ शे को 32 32 से कड़ जाएगा हो जै कितना ये तू जही जो एक बचाना वही इस संखा को तो चार से डिवायट करें पर हमारा आठ का मता प्राक्त होगा रिमेंदर प्राक्त होगा जैसे लिखा होगा 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 एक संख्या रिखिए और ये काफी बड़ी संख्या है तो मुझे कहेगा कि मैं यह मताओ इस संख्या को वेदी आठ सी बाजे करें तो रिमेंदर कितना उचेगा रिमेंदर मतलग सेस कितना उचेगा तो आप बहुत लगए इसको पूरा ट्राइट करेंगे इस वाज से अगरी तक तो हमें लगता है आवी समय देंगा हमें केवल और केवल डिवियोडिटी रून के हिसाब से लाज किके हमें तीन हम जिप पढ़ेंगे क्योंकि संख्या लाज हमें आठ ही है अब देखो 71 को बाद ही बाद से तो 84 74 क्या तो उचा 7 और यह 8 तक है यह 8 हुचा 8-9 तो 70 कितना हुचा 6 अगर इस 718 को आठ से बाद देनेगे 6 रिमेंडर भषता दा है तो इस पूरी संक्या वी अगर आठ से बाद देंगे तो रिमेंडर 6 रही प्लाप होगा अब आते लिट्र 16 किसे हैं 16 का मतलब क्या होता है 16 का मतलब भी क्या होता है is 2 की पावश 4 आबिने सीखा 2 2 का मतलब 2 की पावर या मतलब आइट का मतलब दो से वगवववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव अंधिर चार अंगु तो सोले से विभाजित हो तो संख्या सोले से विभाजित होगी तो संख्या सोला से विभाजित होगी कैसे कुछ संख्या थी होती ग्यारा हजाद पांक सो बीस कहना जिसको हम सोला से विभाजित होगी तो रिमेंडर कितना उचेगा एक संख्या थी है ग्यारा आजाज पांक सो बीस यथी हम इसको संख्या को सोला से डिवाइड परें तो रिमेंडर यत्म उचेगा तो हमें क्या चैठ करना है इस रूल के इसाबकिते हैं और लाष्टी किवग इस चार भुचिग करना है यादि चार्ण जो सोला से डिवाइट होती है, तो इस ओपर जोड़ जाएगी, फिर कितना रिवेंटर बचेगा चार्ण काट नहीं, उतना ही संख्या को भाग दिने में भी इवेंडर बचेगा, तो यह सोला सबागे, सोला इन दिने होता है, इस चवालिस, बचे कितना सुला सभी इस forecast, संख्या पूरी पूर करगी, तो मतलब यहार इवेंटर बितना चैगा, जीरो बचेगा, मतलब गियाराथाजार प्वासर बीषत दिन दिन होता से रिवायट zodना है, संख्या पूर्तिया गाजिता हो जाएगी, संख्या पूर्तिया वि वाजिता हो अब बादी 32 की और 14 वैसे 32 और 14 पर रोल है पता में लेकिन इस पर सवाल रही होते हैं सवाल कमाईकर 16 तम लेकिन इस सो फिर्फी दे लेते हैं 32 की मदब क्या होता है दो की पावर 5 पता चलिका होता कि अंतिम 5 है यदि अंतिम 5 होते हैं तो संक्या की आउगा 32 से डिवाइड हो जाएगी यदि संक्या के अंतिम पांच अंग बत्तिस से विभाजित हो तो वैं संख्या बत्तिस से विभाजित होगी इसी तरीके से चौकर का नान कितना होता है दो की पांच है मतलब पता का चला अमें यदी संख्या के अंतिम च्रहयन के चोंसर से विभाजित हो तो वैं संख्या का आपर चौक से विभाजित हो नान कितना है चाहिए मद दो चार आठ शोलाम हमद्ति चौकर का मतलब मतला 2 की पाट ने, Ads 9 की अकर 2 से बट जाये, वह संक्या 2 से बट जाए ङ। 3 का दॉका 2 की पाट जाये अकर 4 से बट जाये 8 मतला 2 की पाब्वर 3 मतल whffen संक्या की अंति Coast powered left कि कि थे संक्या अ इदी ऐट से दिवाएट रहे दो तो संक्या आट से डिवाएट रहेंगी थो संक्या आट से दिवाएट राएगी 16 सोलत मुत्लथ 2 की पावर चाह现在 यूदि संक्या कि अंति 4!! atu 17 से इック है सोलत से घट जाएगी चलो स्क्रिक्षन को सवाते करते हुआ है एक दो तीन चार पांच पर संख्या जाले हैं 16 17 18 यदि इस संख्या को चार सी वाज़त करें तो रिमेंडल कितना हुआ है पुश्य नमा दूसरा है एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ विन्यानिवे और सो यदि हम इस संख्या को आठ सी वाज़त करें तो रिमेंडल कितना हुआ है पुश्य नमा दूसरा है एक दो तीन चार पांच वो जो है छिएत्तर अम पुटा दरें यदि हम इसको आठ से वाज़त करें तो रिमेंडल कितना हुआ है तो तो रिमेंडल कितना हुआ है तो तो दुश्य नमा पहला देखनें कैसे करें इस वाज़ कोश्य नमा पर पहला दरा एक दो तीन चार पांच यह दैड़त हुआ है कि पांच और च्छा यह साथ आठ ऐसे देखती रहेगी और संख्या का तो जाएगी अठारा दर जाएगी और यहीं हम इस संख्या को चार से डिवाइड करें तो रिमेंडल क्या बचेगा जिए बताना है वैसे कि ध्यान प्रगना हमें इस पूरी संख्या से कोई बत्सम नहीं हमें इस संख्या की केवर और केवर लाश के दो नक से मतब है अठारा अथारा को चार से बताना है जो रिमेंडल बचेगा वही इस पूरी संख्या को बहाज दे बसक्थ है 18 से गवाग दिया, चार्च को 16 को इंड़र कितना चाहँ? 2 पर इस कोष्ट कांसर कितना होगा? 2 होगा मतलब रहे हम पूरी संख्या को गया दिया हम 4 से भाग देंगे तो वही बड़र कितना चेगा 2 बशेगा ऐसे इसको देते हैं यह संख्या जा रहा है एक से लेकर उस्तों तक की संख्या रिखी भी है और यह संख्या को हमने 8 से भाग देना है 8 मतलब दो की पावर्ती मतलब हमने लाश्ट की के वलों के वाग तीन दो हाग दे दे मतलब हमने के वलों के वाग सो को 8 से भाग देना है ज्यादि हम सौ ओ को HEY से भाग देगे परिमंडर तिसमा वुचेगा मुचेये वुचेग steady qeco 8 आड तो आड़ में जोला चार तिसमा अचे भी प्रिमंडर तिसमा वशेगा चार सौ को इची हम आठ से भाग देगे प्रिमंडर तिसमा वुचेगा 4 तो मतलब जाब अजला कि संख्या को भी तो भी तो भी बिढ़ने तुक नोचेगा, चार बसेगा, अब सवाल नहां पड़ चुड़ी कत रहती है। इस सवाल को सवजेस पहले उपर जाएंगें। दो, ती, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, जारा विसे कर जाएगी। वो छीयत्तर अंकों तक जाएगी। ना कि छीयत्तर तक जाएगी। मतलब हुए यहां पर छीयत्तर अंकों वाली संख्या प्नानी है। आपधे यहां पर सपाल कि छीयततर का संख्या देखना नी चेत्तर का संख्या था ना कि है। सबसे पहरे देखते हैं। सबसे पहरे देखतें। यह सिलवात 9 जुक है और 8 संख्या हीथ तुम है। और हमृत्तिक संख्या एक हुगी है प्याहां कितने अंगों बनगें? नो बनबें और यह लाश्क देते हैं अगर यहां पर नो बनबें तो यहां पर छेतर नव बढ़ाएंगे तो कितने यह गुचेगे? 67 हम गुचेगे या 17 हम गुचेगे मतल्ब इस 9 के आंगले सरसर अंगतों के संख्या बनाने है अब देखो, 10, एक संख्या दो अंगों की है 11 12 मतलब इसके आंगे के सारे संख्या जासी है दो अंगों की है तो हमें क्या पढ़ना पड़ेगा इस सरसर कुछ दो से भाग देना पड़ेगा को कितना आएगा साथ 24-³ इस संख्या जाएगा 33 का संख्या जाएगा 33 का संख्या जाएगा मतलब इस संख्या कितने आएगा 33 संख्या जाएगा तो लाश्ट की हम कुछер रेना आए 6 संख्यों कि है शुआ कैसे आएगे 33 जाना है मतलब इस थे यह बालो videos to जाना है, तो संख्या कित्ये निये एक से नौ तक ये और 33 संख्या कित्यों के 42 तक लेटी है। कैसे लेंगी? 10, 11, 12, 12 पिलाज संख्या जाएगी, वो जाएगी 42, इसके पहले की जाएगी 41 अपनी हिएगाँ पर एक संख्या जो बजिती वो भी कहने लेना है, वो अंगोंसा होगा, वो रोकिवर, रोकिवर 4 होगा क्यों कि 42 तक हैथी, तो च्वर्च के बार पहला होगा लेना है, इसके बार होगा नहीं लेना है पर समझना, हमने क्या किया, कि एक श्यत्ता रंपु भी संख्या थी, इसके हमने पहले नौ में निका लिए, कितने आंको रुचे, सल्सटान, इसको हमने दो से डिवाट किया, कितने रुचे, तेंटीस, और तेंटीस में एक रुच गया सिंगर बाद, खेंटीस जोड़े अगली तेंटीस संख्या चाहिए, मतला 42 संख्या चाहिए उनको संख्या तो एक से लेकर 42 संख्याओं में उनको 75 रंप भी जाएंगे, और जो 76 रंप होगा, वो कौन सा होगा, 4 रोगी, 42 के बाद 47 आएगे, 43 से लास्ट रंपर ने चाहिए, हमने की बारों की बार चाहिए अगी संख्या को हमें 8 से डिवाइट रना है, और बताना है अगी मेंटर का हुचे है, फिर से वही दिखा, 8 रोग सब्ला होता है, 2 की पावर्ती, मतला हमें पूरी संख्या डिवाइट ने करनी है, हमें यह लास्ट के 3 के डिवाइट करने है, अगर 3 हैं तुमारे 8 से संख्या पूरी-पूरी 8 से कंड़ी, मतला डिवेंडन कितना है चेगा, 0 चेगा, मतला 8, 16, 32, 24 के बाज़ें देखा, आम देखते हैं 3, 9, 27, इनका रोल भी सेव है, क्या रोल है, सबसे पहले हमें 3 ना देखते है, कि भूल किया इसका यदि संख्या के अंकों का योग तीन सिर्वादे तो इसमें नहीं बात यदि संख्या के अंकों का योग तीन सिर्वादे तो तो वह संख्या तीन सिर्वादे तो भी नौ का रूर क्या है यदि संख्या के अमकों का योग नौ सिर राजित हो यदि संख्या के अमकों का योग नौ सिर राजित हो उसंख्या नौ सिर राजित होगी 27 दिक रेते हैं यदि संख्या के अंकों का योग 27 सिर वाज़त हो ज़ि संख्या के अंकों का योग 27 सिर वाज़त हो तो ज़िस संख्या 27 सिर वाज़त होगी पर समयना तीनों के तीनों के रूल सेम है पहला तुम क्या है तीन दिली ज़िस संख्या के अंकों का योग 27 सिर वाज़त हो तो संख्या तीन से वाज़त होगी यदि संख्या के अंकों का योग नो से वाज़त होगी यदि संख्या के अंकों का योग 27 से वाज़त होगी संख्या सताईस से वाज़त होगी एक वाड़ में देखना तीन नो सताईस कोई संख्या थीन से वाज़ती होती है इसका मतलब यह नहीं है कि उसंख्या नौ से भी वाज़ती हो भी और 27 से भी वाज़ती होगी कोई संखा यंदि थीम भी वाज़ती है तिये जरूरी लख है कि दोन और ौछ संखा 9 से भी वाज़ती है तिये जरूरी है कि पर संखा 27 से भी वाज़ती होगी और 9 से भी वालत होगी, फिर समझा यदि कोई संखा 27 से भी वालत होती है, तो संखा 3 से भी वालत होगी और 9 से भी वालत होगी, बसलब कला कर चला, यह 3 और 9 है, 27 एकी गुए पढ़न है. कोई संख्या ग्राइस से बारती है, तो जरूरी नहीं कि वह नौ 17 से बारती है, लेकिन अगर कोई संख्या ग्राइस से बारती है, तो जरूरी है कि वह संख्या ग्राइस से बारती है, तो यह जरूरी है कि वह संख्या ग्राइस से बारती है, तो यह जरूरी है कि वह संख्या अग्याद हजार थी से वरिता बदा करना है। तो कहला संथ्या के अंपू का रोम अज़े टीन से वर भी तो एक, दो तीन तीन आरा तीन से कटा है। मतला क्या। यह संथ्या तीन से वरिता हो की कि? देखाँ वह थिर्म तो 590 से वर्था लगी के? हम क्या करेंगे 5,3,8 हरेंगे हम विखुद सही है अगर 9,3 से कट रहा है संधा के 3 से कट रहेंगे देखा था 11,534 फिर देखें क्या संधा 3 से कट रहे है फिर हमको देखना पड़ेगा इसके अंपों का योग संधा 3 से कट रहे हैं अगर संधा 3 से कट रहे हैं संधा 3 से कट रहे हैं तो देखो 5 देखें 6 6,5,11,11,13,13,18,18 यह 18 गराता है 18 संधा 3 से डिवाइब होती है तो संधा के क्या होगा 3 से डिवाइब होगी ऐसे से कट रहे हैं कि हमें सभी को नहीं जोड़ना है हमें इसके 3 अटा रहे हैं जैसे 5 और इंचे 3 बंदा रहे हैं 5,10,12,3,1 बंदा रहे हैं 7 यह रहे हैं इसके रहे हैं 9 से डिवाइब होगी इस बतावा जैसे 9 से वाइट होती है तो बहिया या जोडू 9, 9 17, 29 अगर 16 संख्या 9 से बढ़ती है तो संख्या दीख होगा 9 से वाइट होगी दीखा मत 11724 ऑपाज के संख्या 9 से वाइट होती है तो पहले क्या करना है जोडना है इंके उपकों को साथ पर एक आप, आठ एक नो, नो को प्यारा, ग्यारा चार पंद्रों, ये पंद्रा सु है, तो नो से दिवाइट में होता है, अक्तर संथ्या नो से दिवाइट नहीं होगी. इसको भी कटने दिवाइट होई है, क्या मैं नो कोई नोटिती बिजितने दिवाइट पड़ा देने, तो साथ एक आठ पर एक नोट पड़ादो, चार पूच्छे, छे नोट से बटता नहीं, से दिवाइट नहीं होगी. अधाना है, बताओ उए उनी कसंदा, ती, नो, सब ताइस किसे में सिर्वाइट नहीं होगी. तो स viele स्कneसित बढ़े होगी, थो हमें पूर जोडने नहीं है, हमें क्योव ऑलगाई हो तीन बटा लेता है, जिसे दू और एक तीन बटता ओगएक, तीन सिकत जाएगा, यह थीन बटता जाएगा, यह छे KN रिया, तीन सिकत जाएगा, साथ वाज 12 तीन सिकत तो आण तीन से कट रहे हैं, वे संख्या भी क्या होगा, तीन से इहासी तो होगी, इसी तरीके से नौको से करेंगी, तो हम पूरी संख्या जोड़ेंगे नहीं, हम कियो और नौक तो पुड़े को अठाते रहेंगे, जैसे रिखा होता, चार, तीन, साथ, दो, नौ, इनको ज पांच ये छह, छह, साथ, छह, तेरा, फिर देखने बाद, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह और साथ, साथ होगी, चावडा, चावडा और चह, वीज, वीज, और अठाईस, अठाईस और नौक, उटर ये, ज नौक आट लेएक, आठाईस और पांच, अठाइस और पांच, टेक्ष, क्या लिए टेक्ष नौ से कट रहा है, नहीं कट रहा है, मतले संचा नौ से दिवाइड नहीं हो भी, आंगर देखते हैं, 27 तो, यदि अमकों पर योग 27 से कट देखा, तो संचा 27 रियाग्ड होगी, इसको जोड़ेते हैं, 2, 1, 3, 3, 3, 6, 4, 10, 5, 15, 15, 16, 21, 27, 28, 28, 28, 36, 36, 45, 45, 10, 55, 55, 11, 66, 66, 12, 78, क्या ये 27 से कट रहा है, तो नहीं कट रहा है, मतले संचा 27 ती दिवाइड नहीं होगी, तो अदर इसके सवाल लेख दें, कोशन नमर पहला, कहला है, पांच याद, पांच याद, पांच सो, बत्तिस को यह दियां, तीन से वाइड करें, तो सेज कितना होगीगा, कोशन नमर दूसरा है, 33, 34, 35, 36, यदि संख्या करें, तो से वाइड करें, तो सेज कितना होगीगा, कोशन नमर तीसरा है, 45, 56, 57, यदि सिंधा पर 9 से वाइड करें, तो सेज कितना होगीगा, तो हमें क्या करना है हमें पूरा भाग देपी चिक में करना है हमें पेरे इस क्या को जोड़ने है जोड़ो पांच पांच दस दस थी तेरा तेरा तो पंदरा यदि पंदरा पूरत्या तीन से डिवाइड होता है तो हम क्या पूरत्या तीन से डिवाइड होगी अपना यहां अदिखेस का लिमेंडर कज़ का इसे सेंदुने कि मुषचे का ऑस कर देंगे थीं फिसे नौ पर यही इस नन्हों कहा कि आक इमकेश्वित नहों अ तो य। इस अंग्या को नौ दे ढूर बचे को तुझ सेज का बचे का तरीका वही है जिदने 9 पेट को अठाते हैं तोड़े को 5 4 अब गाने हैं 7 5 2 और 6 18 अब बचे पांच, पांच दस और पांच पंद्रा, पंद्रा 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 से डिवाइट चिनी इस देशना से का 6, तो यह संग्या बहुन हो गया, आंगे देखते हैं, आंगी बिविजुल्टी रूँ देखें, इसमें रिखा 5, 25, 120, 5, 25 और 125 के बिविजुल्टी रूँ, सबसे पहले 5, अब 5 नियांस देखें, 5 से मसलिके का होता है, कि 5 में आँ किसी 1 से म्टिप्लाएकर हो, कितना हैगा, 5 आएगा, 5 में यदी हम 2 से क्यूक उपुनिअ कितना आएगा हhã ? 10 जरते हैं 12 5 में यदी हम 3 से मुटिपुनिए किगूक है . 15 5 में यदी हम 4 से मुटिपुनिए कितना आएगा ? 20 मतला पदा चाँ चला हमाँ अगर पाड़ा पड़ेंगे तो यह तो 5 लाजस के Лю ai destin nicht Soul जीरो आएगा या तो 5 आएगा, या या आप कह सकते हैं, कि यह यह राश की 2 अमिक औरांश की अगुक्स मतलब क्या कह सज़ते हैं यह संख्या का अंतिम अंग जीरो आ यह 5 हो तो यह संख्या 5 से दिवाइड होगी पिसमना पांच मेंगे हम एक से मर्टिप्लाई करेंगे तो पांच आता है, दो से मर्टिप्लाई करेंगे तो दस आता है, तीन से करेंगे तो पंदरा आता है, पांच से करेंगे, चार से करेंगे तो पच्छ आता है, सवरीगी साता है, तो मतलब क्या होगा, यह किस संख्या क पांस से multiply करेंगे, क्या तो वह पांच आएगा, या जीरू आएगा, खत्रक्या पदसला, ये थी संक्या का अनिति मांगी, जीरू या पांच हो, तो संक्या पांच से divided हो जाएगी, जैसे दिखा होता एक हजार पचास, लाश कर जीरू, संक्या पांच दिकर जाएगी, दिख जी हम पच्च्च्च्च में एक से multiply करें, कितना आएगा, पच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् कि मितलु साज्य की साइथ गवामें पांच, 0,5,05. यह क्यों लियाएट के दोंग जो हैं पच्चिस, पचास, पचेतर, दबनजी दोग यह पच्चिस पाथ हो रहे हें फिस हमीव करें लिए बता चिला कि यदि संख्या की अंतिर्डोंग संख्या के अंतिक दोंग 25 से विभाजित वहूं तो वह संख्या 25 से वाज़ को जाएगी पांच के रूल के आए, यदि संख्या का अंधिम अंग 0 या 5 हो, और 20 का रूल के आए, यदि संख्या के अंधिम दो अंग 25 से वाज़त हो, तो संख्या 25 दिवाज़ गई रही, इसी तरी इस 125 का देखते हैं, लिखाओ था 125 इंटू 1, कितना आएगा 125 आएगा, 125 इंटू 2, क कितना आएगा? 370 आएगा, 125 इंटू 4, कितना आएगा? 500 आएगा, इसे में क्या पचला कि यदि संख्या के अंधिम देर्ण 125 से विभासित हो, यदि संख्या के अंधिम देर्ण 125 से वाज़त हो, तो हो है संख्या 25 से विभासित होगी फिर समय नम पांच के रूर क्या है एजि संख्या का अंधि मंग 5 से डिवाइड हो संख्या 5 से डिवाइड होगी 25 के रिख्या है एजि संख्या के अंधि मंग 25 से डिवाइड हो संख्या 25 से डिवाइड होगी सबसे ज़्यादा करें और सबसे ज़्यादा मात्रपूर अब साथ को समझने से पहले बड़े जान को सुनना पड़ेगा कि जैसे कि संथ्या दिया बैयानिस सब्सक्राइब लेकिन हमको इसके रोल सुनने के लिए सिर्शी लेड़े परीड़ेगी जो इकायक अंग है इकायक अंग को दोना करेंगी कितना हैना चार और इस सतंख्या को से जिदने अंग भुचेंगे उनिम्हें से माइनस करदेंगी यदि यहां पर 0, 7, 14, 21 या कोई ऐसी संख्या जो 7 के multiple में हैं प्राप्त होती है तो वैस संख्या क्या होगा साथ से वाजित हो जाएगी साथ से विभाजित हो जाएगी पिर सुना अनलोग की संख्या में लेगी 119 हम क्या करेंगे इस 9 को जो काई गंग है इस 9 को हम दोगना करें कितना आएगा 18 इस 18 को से संख्या से गड़ाएगी तो 11 में जाएगा माइनस का साथ मत्तर संख्या साथ के multiple में है अस्तर संख्या क्या अब इस साथ से डिवाइड जाएगी लिखा आँगा तीन सु तितालिस फिर वही तरीका इकाई इस दिवाइड हो जाएगी इस 6 को हम क्या करेंगे इस ते संख्या 24 के माइनस करेंगे इस अब इस संख्या से डिवाइड हो जाएगी फिर समया दिवाता एक 1132 हमेंचे करना है क्या इस संख्या साथ से डिवाइड है या नहीं है इक आई बार करें इसको 2 गुना देवे 2 गुनी 4 ते संख्या से डिवाइड ही इतनाएगा उगिए 909 साथ से डिवाइड हो जै नहीं होगी गर थोट हरो हैं यह की छोड़बी संक्छािय इस्ट पता जाएंगी, आंगए के संक्छाएं इसी फता नहीं चलेंगी, जो बड़ी संक्छा नहीं है, वह भी पता चलेंगे, संक्छा के आपदऴ० कि ऐपनग के तुर्विक जोड़ है Turks for the second हमें पता करना है कि बता विया, कि संख्या साथ से डिवाइट है, या नहीं है. तो हम क्या करेंगे लास्टर लिकाएग मंहीं है, इसको गोंधा करेंगे 15, 10, इसमें माइनस करेंगे, इतना आयेगा 5, 3, 5, 3, 5. अब भी संख्या बढ़ी है, तो प्चाय करेंगे, फिर से इसी जो अंग बचा इसको दुखना करके से संख्या बढ़ाएंगे, इतना है गर 3, 4, 3, 5 अब भी संख्या बढ़ी लग रहे हैं, कोई दिक्काद नहीं, इसको दुखना करो, 3, 6, बढ़ा देगे, 5, 2, 8 अब भी बड़ी संख्या बढ़ी संख्या बढ़ाएंगे, तो 8, 3, 16, 16 यहाँ माइनस करो, इतना आचेगा, 36, और 36 संख्या आएंगे, 7 से डिवाइड नहीं होगी, वैसे तो लोग प्रैक्टिस करोगी, तो चीछ जल्दी हो जाएंगे, तो मैं लग राएंगे, बढ़ा 23, 33, 34, हमें चेकर रणा है कि बताव हुई यह संख्या साथ से डिवाइड रोती है, यह नहीं हो कि यह, फिट से वही प्राप्ट प्रासेस, एकाहिं को दूना करें, 4 दूनी, 8, 8 यहां लाएंगे, 13 में 8 यहां करेंगे, 5, 2, 3, 2, 3, 5 मिली 10, 10 यहां माइनस करेंगे, इतना 15, क्या 15 साथ से डिवाइड होती है, नहीं डिवाइड होती है, मतले संख्या भी साथ से डिवाइड, नहीं होती है, इसका इंगो लाओ जोगता है साथ कि यह, यदि, किसी संख्या में, यदि, किसी संख्या में, कोई अंग, छै बार, बारा बार, अठारा बार, चौबिस बार, या छै के वर्धे पल में, रिपीत हो, तो है संख्या में, कोई अंग, छै बार, बारा बार, अठारा बार, चौबिस बार, या छै के वर्धे पल में, रिपीत हो, तो है संख्या भी, साथ से, विवाजित होगी, तो है संख्या भी, साथ से, विवाजित होगी, तो है संख्या में, कोई अंग, छै बार, बारा बार, अठारा बार, या चौबिस बार, या छै के वर्धे पल में, रिपीत हो, तो संख्या भी, साथ से, विवाजित होगी, होगी, for example, जैसे निखा होता, एक, एक को निख्या भार लिखें, छै बार लिखें, तो संख्या क्या होगा, साथ से दिवाजित होगी, यादि 2 को हम 6 बार लेते, जो संख्या को साथ से डिवाइड होगी, यादि हम 3 को भी 6 बार लेते, तो भी संख्या को साथ से क्या होगी, डिवाइड होगी, यादि हम 5 को भी 6 बार लेते, तो संख्या क्या होगी, 7 से डिवाइड होगी, तो भी नहीं कि 6 बार एक गिल, 6 बार 12 बार, 18 बार, 24 बार लिख सकते हैं तो अच्छा जो होगा? साथ से डिवाइड होगी इसका इतुन और भी है हरण पर इस बार्ट में यदि कोई तीन अंकी संख्या यदि कोई तीन अंकी संख्या दो बार रिखी हो यदि कोई तीन अंकी संख्या दो बार रिखी हो तो वह संख्या भी साथ से विवाजित होगी जैसे एक सो बतिस एक सो बतिस अगर विश्वास नहीं है तो यह क्या करने है साथ से भाव दिवाजित कर सकते हैं साथ गम साथ इतना वचा छह छह बचा दो यह विवरा साथ चपण इतना वचा छह एक साथ चपण वचा पांच तीन साथ तेन चास बदा चार बदो साथ चिनकित मैं आहे मैं आखे चा सतना साथ से अकलिक साह कोई साहता न तो यह साहे क्या होगा साथ से बाजित ben हो गिई एक पाट किसा भीटिट रेते हैं कि कोई किसरन चपण कोई उ Parliament नथ बारा बार अठारा जो साथ से भाड रुभाग या कोई तीन हम की संक्या दो बार दीड हो तो यह संक्या भी साथ पिवाइड होती है अब देखते हैं 11 के लिए जैसे संक्या लेखी हो 1221 जैसे कोई संक्या लेखी हो 1221 हमें इचे करना है कि बताव ही संक्या 11 से डिवाइड है या नहीं है तो हम क्या बढ़ते हैं यह काई के लिए इसके आंगी करने का इनको जोडेंगे कितना एक दो और एक तीन फिर हमी दो लेंगे और इसके आंगी जोडेंगे इतना एक तीन यदि इनका अंदर यदि इनका अंदर जीरो हो या ग्यारा के मल्टी पद में हो फिर समयना यदि इनका अंदर जीरो हो या ग्यारा के मल्टी पद में हो फिर समयना यह है एक लिए एक रिपोला इसके आंगे जोडेंगे फिर हमने यह दिया, एक इसके आगे बाले जोड़ा, यदि इनका अंदर क्या हो, 11 के मर्टिक बन में हो, तो संथ्या क्या होगी, 11 से इबाय डोगी, जैसे रिखा होगा, 12,321, तो अब क्या करेंगे, एक में तीन जोड़ेंगे, 3 में में एक कितना आएगा, 4 में दो में दो रोड़ें, 4 इक कितना आएगा, 0, 0 आए, 11 आए यह बारी साइगा, यह त iniatis आएगा, अगर इस तरीक में सबकुछा आठी आटीग हीए, तो संहित पुर ग्यार से डिवाइड होगी है हैं यह इतने वह को हर नहीं सुन्रMA ए इन दोन और निकाला है कि इस इतना है जिसेरि इनला इतना है 7 जिरो आंधार में थीरू इनके मुटिपल में 2 संग्याओं से रिवाइड होगी बतलग लगातारो ना फालिकान नीका एंगी, धी 0 आरहा है, 11 आरहा है और 19 में मुटिपल में आरहा है तो 9 आज से डिवाइड होगी अग्रा प्वाट लेकर हैं जैसे निता सके लिए उठी 5 4 3 2 1 6 8 9 और अग्रे निकाल बता गड़ना है कि बताओ कि सब्सक्राइब 11 से दिवाइड है या नहीं है तो में क्या गड़ना है यह कि लिए इस छोड़ कि क्या बड़ना है 9 5 6 15 15 15 दो 17 17 4 21 किस है लिए लिए अब जो जोड़ से उनकों लिए आगे लिए आट इक नौ 9 की बादा 12 मांस 27 21 दोड़ना है 24 आटा है हमने लिए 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 इसी कोई संध्या तो पाई नहीं अद्का संध्या यह क्या होगा 11 से दिवाइड अब आंगे तुम्हारा अज़ा 13 साथ दागी हमने 11 दागी हमने 13 देख लेते हैं 13 देख लेते 14 मालव भी दोग पता ही है 16 देख संध्या रूपी है इस रूर को सुड़ने के लिए हमने ऐसी संध्या चाहिए इसके विसे पुटी जब काड़ी है हम तो क्या करेंगी क्यों 1 दाग है इस 1 दाग क्या करेंगी इतना आएगा 24 24 इस 21 को क्या करेंगी इतना ह bilingual 24 को आंग्ण संध्या प्रत होती है कि वह 13 से divided होती है तो संध्या क्या क्या हम रूपा हो जाएगी यह से निखा होता है कि क्यान भी कि क्यान भी निटा है कि इतना है एक एक का चार में कि इतना है यह चार चार को इस में जोड़ कि इतना है यह तेरा क्या संध्या तेरा से डिवाइड हो रही है अगर एसंखा 13 से डिवाइड हो रही है तो एक्यां की भी 13 से का वब डिवाइड हो जाएगी आम ऐस मिखे देखें एकसो उनतर एकसो उनतर आम क्या करेंगी इकारिका आमें कुछाग करें कितना है आमोचब कुछ शतिस 36 को आंकिस हिंगा में जोड़ देंगे कितना एगा 6 तुरी 12 के दो एक 3 तुरी 4 तुरी 5 25 तुरी 12 काथ भाग यदि 23 से कट रही है तो संख्या पिक्का होगा 13 से डिवाइड हो जाएग जिसे लिखा होता 243 पताते हैं जिया कि 1213 से बट्की है यह नहीं बट्की होगए तो क्या करें हम 21etin होग हो चारवणा तुरी 5 12 12 तुरी 6 significa 05953 का यूथ लिखा होता 270 क्या करें इस लिकाइक पिक्क्स का करें 4ड़णा ते जिवाणा 12 यहां पर जोड़ना भी संख्या आपके ताथ नो दो अलेटी है 49 तेहां देहां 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 से स्वायट हो जाएगी 12, 18, 24, 35, 35, 55, 99 या बात कर नी हो या 38 दी हो या 225 दी हो इस अंख्याओं के आप रियूर्टी हो ने कैसे मातने हैं तो इसको देखने से परविए स्टिकने से पहले, हम एकटी सिछनी होगी सह, आभाज, समझ्याओ सह आप την के अबने होगी सबसे प्राजी ग्लासीी इस संख्याओं के चंजनगा अगी देखती बताया था हम इसे संख्याओं पर जोड़ा ऐसी संख्याओं का जोड़ा जिनके आपस में कोई गुर्ण खंड ना हो उन्हें हम से बास संख्याओं का जोड़ा जिनके आपस में कोई गुर्ण खंड ना हो उन्हें हम से बास संख्याओं कहते हैं वे संग्या हैं, आब भाज ये भी उत्ती हैं, आब भाज नहीं भी हो सकी हैं, लेकि उनके आपस में कोई भी गुर्ण खट नहीं होने चाहिए, जैसे 5,9 या 3,5 या 10,13 या 11,18 या 4,3,5 ये संग्या हैं, आपस में सय भाज संग्या हैं, अब इसी को यूज करते हैं, हम इन संग्वाओं के दिविल्टी रूना से, सबसे पहर हैं 6 के संग्या, अगर हम 6 के सय भाज दुखन करें, तो क्या करेंगे, 2,3, ये सय के हम सय भाज दुखन करें, कितना है का 2 और 3, इसी क्या प्रशला, जो संग्या 2 से और 3 से, दोनों से डिवाइड होगी, वैं संग्या 6 से भी दिवाजित होगी, वैं संग्या 6 से भी दिवाजित होगी, इसके अज़ बाट देते हैं 12, 12 इंटना आए है 6 इंटू 2, या 3 इंटू 4, 6 इंटू 2 इस तरह परणकर 2 बन गया, मतले संग्या ये शे संग्या नहीं है, मतलब 6 इंटू 2 वाले फैक्टर हम लेगे, 3 इंटू 4 वाले, इसे फैक्टर लेगे, जिनके रापस में कोई फैक् और 4 से भी divided है, वह संग्या 12 से divided होगी, मसलब, 4 संग्या 3 और 4 रदो से divided है, वह Si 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 Su Si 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 और 9 x 2, तो 6 x 3 तो लेंगे नहीं क्योंकिये उसने आप संख्या नहीं है, कहा लेंगे 9 x 2 लेंगे, यती कोई संख्या 9 x 2 दोनों से डिवाइड है, तो असंख्या 14 से डिवाइड होगी, मानलों 24 लेते हैं, 24 के 7 तो बेंटे 8 x 3, मतला ऐसे संख्या, जो 8 से डिवाइड है, और 3 से डिवाइड है, तो वैसंख्या 24 से डिवाइड होगी, मानलों लेते हैं 25, 25 के मतलब 7 x 5, ऐसे संख्या जो 7 से डिवाइड है, और 5 से डिवाइड है, वैसंख्या 25 से डिवाइड होगी, मानलों लेते हैं 25, 25 के लिखेंगे 9 x मतला ऐसी संख्या, जो 9 से भी divided है, और 5 से भी divided है, वह संख्या, 25 से भी divided होगी, 15 तो मुदर कहता है, 11 इंटू 5, मतला ऐसी संख्या, जो 11 से भी divided है, और 5 से भी divided होगी, वह संख्या, 25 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 स मैं ऐसी संक्रा जो 9 से भी डिवाइड है पर 11 से भी डिवाइड है और वे संक्रा नियानवी से भी डिवाइड है क्योंकि हम 11, 5, 8, 9, 10 सारें के सारे रोड़ पा चुके हैं तो आंगे तुमको 45, 25, 28 और नियानवी के रुड़ इकाले के पर दिकर नहीं होगी मानगो हमें पुछे करना है बातर बताओ यह कोई संक्रा बातर से कब डिवाइड होगी तो इसके हम करेंगे स्रेय बात चभण कंट 8 और इल्डू 8 इल्डू? 9, 9 मतला ऐसी संक्रा जो 8 से भी डिवाइड हो और 9 से भी डिवाइड हो को वह संख्या Turbo से Divide होगी एक संख्या सेत कद गठ जाये तो संख्या 8 से Divide होगी संख्या으로 2 संख्या के संख्या 2 से Divide होगी इसके जो problem है, question है, वो अगले class में इसके स्केट आएंगे, तो आज की class को में पर समाथ करते हैं, अगर आगको ये lecture पसंद आता है, तो इस lecture को, इस वीडियो को like करें, और इस चैनल को subscribe कर सकते हैं, धन्युक्राइब